हम लोगों ने धातु के भौतिक और रासायनिक गुण को पढ़ लिया था, ठीक है। यानी कि सबसे पहले हम लोगों ने धातु के भौतिक गुण में पढ़ा था बच्चों कि तन्यता का गुण, आघातवर्धीयता का गुण, उसके बाद फिर विद्युत का सुचालकता, उष्मा का सुचालकता, उसके बाद फिर हम लोगों ने जाना था द्रवणांक और क्वथनांक, उसमें विशेष प्रकार की चमक पाई जाती है, उसे पीटने पर विशेष प्रकार की एक ध्वनि निकलती है, ये सारे चीज़ों के बारे में जाना था। और फिर हम लोगों ने जो है बच्चों रासायनिक गुण में जाना था कि जल के साथ किस प्रकार से अभिक्रिया करती है, किसी भी अम्ल के साथ किस प्रकार से अभिक्रिया करती है, और फिर देखा था कि किसी भी धातु के लवण के साथ किस प्रकार से अभिक्रिया करती है। इन सारे चीज़ों को मतलब कि रासायनिक गुण में हम लोगों ने देख लिया था धातु का। तो आइए आज हम लोग बात करते हैं अधातु के भौतिक गुण के बारे में। ये भी इंपॉर्टेंट है बहुत है बच्चों, क्योंकि धातु का भौतिक गुण जब आपने पढ़ लिया और जब धातु का, जब अधातु का भौतिक गुण पढ़ लेंगे तो दोनों को भी, दोनों के बीच अंतर आएगा बच्चों, ठीक है। तो इस अंतर को आपको करना है, ठीक। बार बार क्वेश्चन पूछा जा, जाता है कि धातु और अधातु के भौतिक गुणों के आधार पर दो अंतर लिखें या फिर तीन अंतर लिखें, ठीक है। आपको वहाँ पर दे देगा तीन अंतर, दो अंतर, चार अंतर, इस प्रकार से लिखने के लिए बोलेगा। तो इसलिए आपको पॉइंट वाइज याद रखनी है, तो आसानी से इसको एक क्वेश्चन आपका हल हो जाएगा। तो आपका सबसे पहले अधातु के भौतिक गुण में हम लोग बात करते हैं भौतिक अवस्था, यानी कि फिजिकल स्टेट, यानी कि किस अवस्था में पाई जाती है। तो आप लोग को याद रखना है बच्चों, जो जितनी भी धातुएं होती है वह हमेशा किस किस फॉर्म में होती है, वह आपका सॉलिड फॉर्म में, यानी कि आपका ठोस अवस्था में पाई जाती है। किस अवस्था में? ठोस अवस्था में। सिर्फ और सिर्फ एक अपवाद में है कौन? एच जी, यानी कि पारा, जो किस अवस्था में पाया जाता है बच्चों? द्रव अवस्था में पाया जाता है, जिसको हमारे जिसको जो है डॉक्टर लोग किसमें यूज करते हैं बच्चों? थर्मामीटर में, ठीक है। लेकिन जहाँ तक अगर अधातु के भौतिक गुणों की बात की जाए तो अधातु के भौतिक गुणों में बात की जाए तो अधातु जो है दोनों अवस्था में ज़्यादातर पाई जाती है। किस अवस्था में बच्चों? वैसे तो तीन अवस्था में है, तीनों अवस्था में रहती है वो, ठोस, द्रव, गैस। लेकिन ठोस यानी कि सॉलिड और गैस ये दोनों अवस्था में ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है, ज़्यादातर। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ जो है बच्चों एक अपवाद है ब्रोमीन। ब्रोमीन की परमाणु संख्या कितनी होती है? मैंने पिछला लेक्चर में बताया था, ब्रोमीन की परमाणु संख्या 35 होती है। तो ब्रोमीन एक ऐसा अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। तो दो अपवाद हो जाता है, एक धातु में ऐसा अपवाद हो जाता है कि हाइड्रो एच जी जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, और अधातु में आपका ब्रोमीन द्रव अवस्था में पाया जाता है, ठीक है। चलिए, तो भौतिक अवस्था है, अधातु सामान्य ताप पर ठोस एवं गैस रूप में पाई जाती है। एग्जाम्पल में क्या दिया हुआ है आपका? कार्बन, सल्फर, आयोडीन ठोस रूप में पाई जाती है।
हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन आदि गैसीय अवस्था में रहती है। तो ये इस, ये सब क्या है बच्चों, देखिए यहाँ पर इस प्रकार से, यानी कि कार्बन, यानी आप कोयला को देखे होंगे, कोयला तो वो किस अवस्था में रहता है, ठोस अवस्था में रहता है। सल्फर ठोस अवस्था में, आयोडीन, आयोडीन का उपयोग किया जाता है बच्चों नमक को अच्छा करने के लिए, तो नमक ये, ये भी क्या रहता है बच्चों आपका, ठोस अवस्था में पाई जाती है। लेकिन हाइड्रोजन गैस के रूप में पाया जाता है, आप सुने होंगे हाइड्रोजन गैस। और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन तो हंड्रेड परसेंट गैस के रूप में पाई जाती है। और ऑक्सीजन की मात्रा हमारी पृथ्वी पर कितनी है बच्चों, जल्दी बताइए, लगभग कितना परसेंट है, इक्कीस परसेंट है, ठीक है, कितना परसेंट है, इक्कीस परसेंट है। उसके बाद नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन की मात्रा हमारी अर्थ सरफेस पर पृथ्वी पर कितनी है, तो वो आपका अठहत्तर परसेंट है, ठीक है, कितना परसेंट है, अठहत्तर परसेंट। और उसके बाद आपका क्लोरीन भी जो किस अवस्था में पाई जाती है, आपका गैसीय अवस्था में पाई जाती है, ठीक है। अपवाद में है, इसी को सबसे अच्छी तरह से याद रखना है आपको अपवाद में, कि ब्रोमीन द्रव अवस्था में पाई जाती है। ब्रोमीन एक ऐसा धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है, ठीक है, याद रहेगा आपको अच्छी तरह से। चले आगे बढ़ते हैं। दूसरा गुण है आपका भंगुरता। अधातु पढ़ाई क्या होती है बच्चों, भंगुर होती है। भंगुर में से बहुत ही मुलायम, मतलब कि वो आसानी से मतलब कि टूट जाता है। अगर उस पर क्या किए, प्रहार करेंगे, अगर आप प्रहार करेंगे किसी भी धातु से या किसी भी दूसरी वस्तु से, यानी कि कठोर वस्तु से, तो वो टूट कर चकना चूर हो जाएगा। जिनसे चादर एवं तार नहीं बनाए जा सकते, अतः इनमें आघातवर्धनीयता, तन्यता नहीं होती है। इन्हें तोड़ने से या पीटने से क्या हो जाती है, चूर चूर हो जाती है। मतलब कि इसमें जो है बच्चों ये दोनों गुण जो है आपका नहीं पाया जाता, यानी कि एक आघातवर्धता का गुण और एक तन्यता का गुण। तो आघातवर्धता का गुण आप लोग जानते होंगे, आघातवर्धता मीन्स होता है आपका किसी भी वस्तु को पीट कर चादर के रूप में बनाना, और तन्यता मीन्स होता है खींच करके तार के रूप में बनाना, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है बच्चों, चमक। तीसरा गुण है आपका अधातु का चमक। तो अधातु में कोई चमक नहीं होती है। अधातु जो है इसमें किसी भी प्रकार की विशेष चमक नहीं पाई जाती है, जबकि धातु में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, विशेष प्रकार की चमक होती है। जैसे आप सोना को देखेंगे, चांदी को देखेंगे, एक, एक विशेष प्रकार की चमक पाई जाती है। लेकिन अपवाद में धातु का एक है बच्चों जिसमें क्या होती है, चमक पाई जाती है, वह है आपका ग्रेफाइट और आयोडीन, दो है, मतलब कि ग्रेफाइट और आयोडीन में जो है बच्चों चमक पाई जाती है स्पेशली रूप से, एक ग्रेफाइट और एक आयोडीन, ये दोनों अधातु ऐसे हैं जिसमें विशेष प्रकार की चमक पाई जाती है। तो आपको याद रखना है, सबसे ज़्यादा आपको अपवाद वाला सब चीज़ को याद रखना है, क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव में बच्चों बार बार यही सब पूछा जाता है, ठीक है, याद रहेगा आपको ग्रेफाइट और आयोडीन। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा है आपका विद्युत एवं उस विद्युत उष्मा एवं विद्युत का सुचालकता, यानी कि ये चालकता। तो ये क्या हो जाता है बच्चों, यहाँ पर अधातु जो भी होती है वो विद्युत और उष्मा का कुचालक होता है, यानी कि करंट फ्लो नहीं होता है, विद्युत धारा पास नहीं होती है किसी भी अधातु से। अधातुएं उष्मा तथा विद्युत की क्या होती है, कुचालक होती है, ठीक है। यानी कि आपका जितनी भी धातुएं हैं, जितनी भी अधातुएं हैं, वह सभी क्या होती है, उष्मा और विद्युत का कुचालकता होता है।
सिर्फ अपवाद में आपको ये याद रखना है कि ग्रेफाइट क्या होती है, विद्युत का सुचालक होता है। ग्रेफाइट देखें बच्चों, आप लोग हंड्रेड परसेंट देखे होंगे। ग्रेफाइट जो होता है आपका, जो मार्केट से आप पेंसिल खरीद करके लाते हैं ना, तो पेंसिल जो खरीद के लाते हैं तो पेंसिल का जो नोक होता है बच्चों, जो पेंसिल जिससे आप लिखते हैं उसको काला करके, काला होकर के रहता है बच्चों, जिसको जैसे ही आप कटर से उसको साफ़ करते हैं और क्लीन करके निकालते हैं और नोक लिखने के लिए कॉपी में, तो वो काला वाला चीज़ है बच्चों, वही आपका क्या होता है, ग्रेफाइट होता है। अगर दोनों तरफ से नोक निकाल करके अगर वायर से जोड़ देंगे बच्चों तो करंट फ्लो हो जाता है, मतलब कि करंट फ्लो हो जाता है बहुत कम मात्रा में, ठीक है, लेकिन करंट फ्लो होता है। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है, ग्रेफाइट एक ऐसा अधातु है जो क्या होती है, विद्युत और उष्मा का सुचालक हो, सुचालक होता है। ये आपका क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, दो तीन बार क्वेश्चन ये पूछा गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं द्रवणांक एवं क्वथनांक। तो आप लोग को ऑलरेडी मालूम हो गया है द्रवणांक किसको कहते हैं, जिस ताप पर कोई जो है पदार्थ क्या किस अवस्था में बदलना शुरू कर दे, द्रव अवस्था में। और क्वथनांक वह जिस ताप पर कोई पदार्थ गैस अवस्था में बदलना शुरू कर दे उसको बोलेंगे क्वथनांक। अधातुओं के द्रवणांक तथा क्वथनांक क्या होते हैं, निम्न होते हैं। जो भी अधातु आपका होता है उसका द्रवणांक और क्वथनांक क्या होता है बच्चों, आपका दोनों निम्न होता है। मीन्स ये हुआ कि बहुत ही कम ताप पर कोई भी धातु क्या हो जाएगा, द्रव अवस्था में बदलना शुरू हो जाएगा, और कम ताप पर ही कोई भी अधातु जो है वो आपका गैस अवस्था में बदलना शुरू कर देगा, ठीक है। यहाँ पर अधातु के बारे में बात करना है तो ये सारा चीज़ हम लोग अधातु के लिए जोड़ेंगे बच्चों संबंधित। और अपवाद में यहाँ पर फिर आ रहा है कि ग्रेफाइट का जो द्रवणांक होते हैं वो क्या होता है बच्चों, उच्च होता है। यानी कि ग्रेफाइट को गलाने के लिए, ग्रेफाइट को द्रव अवस्था में बदलने के लिए यहाँ पर अधिक ताप की ज़रूरत होगी, यानी इसका द्रवणांक क्या होता है, उच्च होता है, ठीक है। अगला है आपका कठोरता, यानी कि आपका हार्डनेस। तो यहाँ पर कठोरता जो है बच्चों अधातु है क्या होती है, अधातु में कठोरता का गुण स्पेशली रूप से नहीं पाई जाती है। अधातु क्या होती है बच्चों, मुलायम होती है, यानी कि आपका सॉफ्टी होती है, सॉफ्टी होती है। लेकिन आपको ध्यान रखनी है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है बच्चों आपको कि हीरा सबसे अधिक कठोर होता है। मालूम है आपको, ऑलरेडी पहले भी हम लोगों ने पढ़ लिया था जब धातु के भौतिक गुणों में पढ़ रहा था। लेकिन यहाँ पर आपको बात करनी है स्पेशली रूप से अधातु, तो हीरा जो है किसका अपरूप है, कार्बन का। किसका है बच्चों, कार्बन। और कार्बन क्या है आपका, अधातु है। कार्बन क्या है, अधातु है। और कार्बन किस अवस्था में पाई जाती है आपका, सॉलिड अवस्था में, यानी कि आपका ठोस अवस्था में। तो हीरा क्या है, एक ऐसा अधातु है जो सबसे कठोर होता है, लेकिन बाकी जितने भी अधातु हैं सब किस अवस्था में पाई जाती है बच्चों, मुलायम होती है, बहुत ही सॉफ्ट होती है। याद रहेगा आपको अच्छी तरह से, हीरा जो है किसका अपरूप है, कार्बन का अपरूप है। आगे बात करते हैं हम लोग घनत्व, यानी कि आपका डेंसिटी। जब बच्चों मुलायम होगा तो हंड्रेड परसेंट है उसका डेंसिटी भी क्या होगा, डेंसिटी क्या होगा, निम्न होगा, यानी कि डेंसिटी बहुत ही कम होगा। तब अगर खूब ज़्यादा अगर सटा हुआ पार्टिकल रहेगा तो हंड्रेड परसेंट होगी वो फिर क्या हो जाएगा, कठोर होने लगेगा। तो यहाँ पर कठोर नहीं है, मुलायम है, इसलिए यहाँ पर धातु अधातु का जो घनत्व है, डेंसिटी जो है, वो क्या होगा बच्चों आपका निम्न होगा। ठीक है, चले अगला बात, अगले बात करते हैं हम लोग ध्वनि, यानी कि जो है बच्चों साउंड के बारे में। तो किसी भी अधातु पर आप प्रहार करेंगे तो कोई विशेष प्रकार की चमक, विशेष प्रकार की आवाज़ नहीं आएगी। जैसे एक कार्बन का टुकड़ा ले लें कोयले का और उस पर मारे बच्चों किसी भी कुल्हाड़ी से, किसी भी धातु से ये प्रहार करें तो कोई भी विशेष प्रकार की आवाज़ नहीं आएगी, बल्कि वह टूट करके क्या हो जाएगा, चकना चूर हो जाएगा। ठीक है, तो सभी अधातुओं को किसी अन्य वस्तु से प्रहार करने पर ध्वनि उत्पन्न नहीं होती है, ध्वनि उत्पन्न नहीं होती है। किसके लिए स्पेशली है बच्चों ये आपका अधातु में। लेकिन जब आप धातुओं पर प्रहार करेंगे तो स्पेशली रूप से आवाज़ निकलेगा बच्चों। हल्के हल्का प्रहार करेंगे तो टन या झन की आवाज़ करती है, नहीं तो फिर बहुत ही ज़्यादा आवाज़ करती है, विशेष प्रकार की ध्वनि होती है उसमें। किसमें? धातुओं में। विद्युत ऋणात्मकता, विद्युत ऋणात्मकता यानी कि क्या होता है बच्चों आपका कि कोई भी जो तत्व होता है जब अपना इलेक्ट्रॉन अपने अष्टक पूरा करने के लिए किसी दूसरे से इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, इलेक्ट्रॉन को दूसरे से उधार लेता है, इसे बोलते हैं विद्युत ऋणात्मकता। दो चीज़ होती है बच्चों, एक होता है धनात्मकता, एक होता है ऋणात्मकता। धनात्मकता किसको बोलेंगे? जैसे सोडियम एक धातु है, ये क्या करता है, अपने लास्ट ऑर्बिट में उपस्थित अंतिम कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन को दूसरे को दे दिया, तो दूसरे को देना मीन्स दान करना, दान करना मीन्स प्लस चार्ज आ जाएगा। लेकिन अधातु में क्या गुण पाया जाता है बच्चों कि कोई भी अधातु है, मान लीजिए ले लेते हैं क्लोरीन, तो ये क्लोरीन क्या करती है, इसके बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन रहता है, तो ये सात इलेक्ट्रॉन तो किसी को देगा नहीं, ये क्या करता है दूसरे के एक इलेक्ट्रॉन को ले लेता है और ले करके क्या कौन सा क्या बन जाता है बच्चों आपका माइनस आ जाता है। इसी को बोलते हैं विद्युत ऋणात्मकता। ऋण, ऋण मीन्स होता है बच्चों माइनस चार्ज। ठीक है, तो विद्युत ऋणात्मकता का गुण किस में पाया जाता है आपका अधातु में, और धनात्मकता का गुण किस में पाया जाता है आपका धातुओं में। सभी अधातुएं विद्युत ऋणात्मक होती हैं, इनके परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ऋणायन में परिवर्तित होती है। यानी कि जितनी भी अधातुएं हैं सभी अधातुएं इलेक्ट्रॉन को क्या करता है बच्चों आपका ग्रहण करता है, और ग्रहण करके किस में बदल जाता है आपका ऋणात्मक में बदल जाता है, ऋण आयन में बदल, बदल जाता है। ठीक है, यानी कि नेगेटिव चार्ज में बदल जाता है। अपवाद में यहाँ पर क्या है कि हाइड्रोजन ऐसा एक अधातु है जो क्या होती है बच्चों विद्युत धनात्मक होती है, क्योंकि आप लोग जानते होंगे हाइड्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन रहता है बच्चों, एक इलेक्ट्रॉन रहता है। तो ये एक इलेक्ट्रॉन क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन मतलब कि किसी के साथ साझा करता है और यहाँ पर प्लस चार्ज बनता है या किसी के साथ दान कर देता है। तो यहाँ ये सारा चीज़ आपका हो गया तो स्पेशली रूप से आप लोगों ने धातुओं में भी नौ गुण पढ़ा था, तो आप लोगों ने अधातु में भी नौ गुणों को अच्छी तरह से पढ़ लिया, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे बच्चों, अब हम लोग एक तरफ रखेंगे धातु को और एक तरफ रखेंगे अधातु को, ठीक है। और दोनों के बीच में हम लोग क्या करेंगे, अंतर को जानेंगे, अंतर को जानेंगे, ठीक है। तो स्पेशली रूप से क्या होगा बच्चों, आपको चार अंतर लिखने आता है, बार बार कभी दो अंतर भी आ जाता है। एक बार जो है बच्चों आपको दो अंतर पूछा गया था कि धातु और अधातुओं के बीच भौतिक गुणों के आधार पर दो अंतर को लिखें, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका था बच्चों 2021 में, फर्स्ट पहली पाली में पूछा गया था, फर्स्ट सिटिंग में पूछा गया था कि दो भौतिक गुणों के आधार पर धातु और अधातु में अंतर लिखे। तो धातु में क्या कर देते बच्चों भौतिक गुणों के आधार पर, तो सबसे पहले लिख लेते हैं यहाँ पर तन्यता का गुण पाया जाता है, इसमें तन्यता का गुण नहीं पाया जाता है, इसमें अगाधवर्धिता का गुण पाया जाता है, इसमें अगाधवर्धिता का गुण नहीं पाया जाता। इस प्रकार से ये दोनों अंतर होगी, आपका आसानी से क्वेश्चन हल हो जाएगा, क्योंकि दो नंबर है। दो नंबर के लिए बच्चों आपको जो है नौ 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 गुण नहीं पूछेगा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा कितना पूछेगा आपको, दो या ज़्यादा से ज़्यादा तीन अंतर पूछेगा, ठीक है। चार अंतर भी नहीं पूछेगा, चार पाँच अंतर पूछेगा, वो दीर्घ क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से। लेकिन हम लोग अंतर अगर लिख रहे हैं बच्चों तो हम लोग को सारा याद रखना है। तो सबसे पहले तन्यता का गुण, उसके बाद अगाधवर्धिता का गुण, उसके बाद जो है धातु जो होती है कठोर होती है, ये अधातु मुलायम होता है, धातु विद्युत का सुचालक होता है और धातु कुचालक होता है। धातु के द्रवणांक एवं क्वथनांक उच्च होते हैं और धातु के द्रवणांक एवं क्वथनांक निम्न होते हैं। उसके बाद धातु को मारने पर क्या होती है बच्चों, विशेष प्रकार की ध्वनि उत्पन्न होती है, इसमें किसी भी प्रकार की ध्वनि उत्पन्न नहीं होती है। धातुओं में विशेष प्रकार की चमक पाई जाती है, इसमें विशेष प्रकार की चमक नहीं पाई जाती है। धातु क्या होती है, विद्युत धनात्मक होती है और धातु विद्युत ऋणात्मक होती है। इस प्रकार से इन सारे चीज़ों को आपको अच्छी तरह से लिखना है। तो आइए एक बार हम लोग देख लेते हैं, ताकि आप लोग क्या कर लेंगे, अपना अपना कॉपी में नोट कर लेंगे, ठीक है बच्चों। इसको जो है आपको नोट करनी है, चाहे नहीं तो स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ताकि क्या होगा बच्चों, अगर क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से हल कर लेंगे। तो हम लोग बात कर रहे हैं भौतिक गुणों के आधार पर धातु और अधातु में अंतर, धातु और अधातु में अंतर। तो सबसे पहला है धातु में एक विशेष प्रकार की चमक पाई जाती है, लेकिन अधातु में कोई चमक नहीं पाई जाती है। और अपवाद में आपको याद रखना है कि जो है आयोडीन और ग्रेफाइट ऐसा अधातु है जिसमें विशेष प्रकार की चमक पाई जाती है, याद रहेगा आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा है आपका धातुएं पराये विद्युत धनात्मक होती है। धातु क्या होती है बच्चों, विद्युत धनात्मक होती है, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन क्या कर देता है, दूसरों को दे देता है। दूसरों को देगा तो कौन सा चार्ज आ जाता है, प्लस चार्ज आ जाता है, ठीक है। लेकिन अधातु क्या होती है बच्चों आपका, अधातु ये आपका क्या होता है, विद्युत ऋणात्मक होती है, यानी कि दूसरे के इलेक्ट्रॉन को ये ग्रहण कर लेता है। लेकिन अपवाद में क्या है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जो है एक ऐसा अधातु है जो क्या होती है बच्चों, धनात्मकता, विद्युत धनात्मकता पाई जाती है इसमें, ठीक है। चले अगला है आपका कि तीसरा है आपका धातुएँ ऊष्मा एवं विद्युत की सुचालक होती है। धातुएँ क्या होती है बच्चों? ऊष्मा एवं विद्युत का सुचालक होता है। जबकि क्या होता है बच्चों? अधातुएँ प्राय ऊष्मा एवं विद्युत का क्या होता है? कुचालक होता है। अधातुएँ क्या होती है बच्चों? विद्युत का कुचालक होती है। यानी कि इसमें स्पेशली रूप से आपको अपवाद में याद रखना, याद रखना है कि ग्रेफाइट एवं हाइड्रोजन ऐसा एक ये धातु है, अधातु है जो क्या होता है बच्चों? विद्युत का सुचालक होता है। यानी कि इससे करंट फॉलो हो जाती है आसानी से। याद रहेगा आपको अच्छी तरह से। विद्युत सुचालकता के धातु अगर क्वेश्चन में पूछ दे बच्चों दो नंबरिया में कि जो है दो नंबरिया में क्वेश्चन पूछ दे बच्चों कि धातु विद्युत का सुचालक क्यों होता है, तो आपको बोलना है क्योंकि धातुओं में फ्री इलेक्ट्रॉन यानी कि मुक्त अवस्था में इलेक्ट्रॉन पाया जाता है और वही इलेक्ट्रॉन क्या कर देता है, इलेक्ट्रॉन को फॉलो करता है। एक स्थान से दूसरे स्थान फ्री रहेगा तो इधर जाएगा, घूमेगा ऐसे करके, तो वो करंट को फॉलो कराता है। ठीक है, चले अगला है आपका धातुएँ प्राय क्या होती है बच्चों? ठोस अवस्था में पाई जाती है। सिर्फ और सिर्फ पारा यानी कि एच जी एक ऐसा धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है। ठीक है, तो ये आपका सिर्फ एक ही अधातु, एक ही धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है। बाकी जितने भी धातुएँ हैं सब किस अवस्था में पाई जाती है बच्चों? आपका ठोस अवस्था में पाई जाती है। उसके बाद जो है आपका अधातुएँ जो है साधारण ताप पर क्या होती है? ठोस एवं गैस के रूप में पाई जाती है। लेकिन, लेकिन इम्पोर्टेंट रूप ये है कि ब्रोमीन एक ऐसा अधातु है, ब्रोमीन एक ऐसा अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रॉपर्टी आपका कि धातुएँ आघात वर्धनीय तथा तन्य होती है। यानी आघात वर्धनीयता का मीनिंग है ये है बच्चों कि धातु को पीटकर चादर बना सकते हैं। तन्य का मीन्स ये है कि इसको खींच करके तार बनाया जा सकता है। लेकिन ये गुण जो है, ये प्रॉपर्टी आपका अधातुओं में, अधातुओं में नहीं पाई जाती है। यानी कि अधातुएँ आघात वर्धनीय और तन्य नहीं होती है। यहाँ पर लगाना है आपको बच्चों नहीं, ठीक है, यहाँ पर नहीं छूट गया है इसलिए आपको लिखना है अधातुएँ आघातवर्धनीय तथा तन्य नहीं होती है। अपवाद में प्लास्टिक गंधक तन्य होती है। अपवाद में क्या होता है बच्चों? प्लास्टिक गंधक जो होता है वो आपका तन्य अवस्था में पाई जाती है। अब यहाँ पर बात आ गई गंधक का, तो आपको याद रखना है गंधक किसको बोला जाता है बच्चों? आपका सल्फर को बोला जाता है गंधक। सल्फर को क्या बोला जाता है बच्चों? आपका गंधक बोला जाता है। और इसकी परमाणु संख्या कितनी होती है? सोलह होती है। क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों कि 2021 में गंधक की परमाणु संख्या कितनी है? चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। तो कितना हो जाएगा आपका? सोलह वाला आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से आपका क्वेश्चन पूछा गया था। तो जो है गंधक जो है इस, ये, इसको क्या किया जाता है बच्चों? तन्यता का गुण इसमें पाया जाता है। उसके बाद अगला प्रॉपर्टी है आपका कि धातुओं के घनत्व क्या होती है बच्चों? उच्च होते हैं। जितनी भी धातुएँ हैं इसके घनत्व क्या होते हैं बच्चों? उच्च होते हैं, लेकिन अधातु के घनत्व निम्न होते हैं।
हथौड़े से पीटे जाने पर धातुओं से एक विशेष प्रकार की ध्वनि उत्पन्न होती है, लेकिन लेकिन अधातु में जब आप प्रहार करेंगे तो किसी भी प्रकार की ध्वनि उत्पन्न नहीं होती है, बल्कि जैसे ही पीटेंगे तो वो क्या हो जाता है बच्चों, आपका टूट कर चूर चूर हो जाता है। तो इस प्रकार से इन सारे प्रॉपर्टीज़, और भी दो प्रॉपर्टीज जो बताया मैंने नौ नौ करके दोनों का बताया है, तो और भी जोड़ सकते हैं, लेकिन इतना जोड़ने की कोई ज़रूरत है नहीं, आपको सिर्फ स्पेशली रूप से याद रखना है। तीन से चार के बीच आपको अच्छी तरह से याद रखना है, मतलब कि क्वेश्चन आएगा तो हंड्रेड परसेंट आप आसानी से लिख करके आ जाएंगे। तो तीन से चार क्वेश्चन कौन कौन सा इंपॉर्टेंट रूप सब याद रखना है बच्चों आपका, अगाधवर्धिता का गुण दोनों तरफ से याद रख लेना है, तन्यता का गुण स्पेशली रूप से, विद्युत सुचालकता का गुण याद रख लेना है, और जो है घनत्व यानी कि ये उच्च होते हैं और इसका निम्न होते हैं, इस प्रकार से याद रह जाएगा तो किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होगी, आप आसानी से लिख करके आ जाएंगे। तो I think आज का सारा चीज़ आप लोगों को समझ में आ गया हो गया, आ गया होगा बच्चों, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं रही होगी। तो एक बार क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों, मैं आप लोगों को क्वेश्चन पूछता हूँ, जल्दी से आप बताइए। क्वेश्चन था आपका 2017 में, ठीक है, 2017 का मैट्रिक परीक्षा में था क्वेश्चन कि ग्रेफाइट होता है, ग्रेफाइट क्वेश्चन था, ग्रेफाइट होता है। ऑप्शन ए था विद्युत का कुचालक, ऑप्शन बी था विद्युत का सुचालक, ऑप्शन सी था ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी था इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा, विद्युत का सुचालक होगा कि कुचालक होगा? तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं ग्रेफाइट क्या है, एक अधातु है, लेकिन अपवाद में एक ऐसा अधातु है जो विद्युत का सुचालक होता है। तो बी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाता है, विद्युत का सुचालक होता है, ठीक है। किसी भी प्रकार की समस्या है बच्चों? नहीं ना। और दूस एक क्वेश्चन था बच्चों 2016 में, ये क्वेश्चन था कि कौन विद्युत का सर्वोत्तम सुचालक होता है, यानी कि सबसे ज़्यादा सुचालक कौन होता है, विद्युत का सबसे ज़्यादा सुचालक जो है कौन होता है, ये आपको आंसर करना था। तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव ऑप्शन में था बच्चों कॉपर, दूसरा ऑप्शन में था चांदी, तीसरा में था एल्यूमिनियम, चौथा में था लोहा। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो है बच्चों इन चारों में से किस में पाया जाता है आपका, चांदी में पाया जाता है। विद्युत सुचालकता का गुण सबसे ज़्यादा किस में पाया जाता है बच्चों आपका, चांदी में पाया जाता है, ठीक है। अब क्वेश्चन सब हम थोड़ा सा बता देते हैं बच्चों कहाँ कहाँ से इसमें आता है, इसलिए हम थोड़ा सा यहाँ डिस्कशन कर रहे हैं। तो एक बार क्वेश्चन था बच्चों आपका 2022 में, 2022 में ये क्वेश्चन था कि कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली अधातु है। कमरे के ताप पर, किस किस ताप पर, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली अधातु, यानी कि आपका अधातु के बारे में पूछ रहा है। अगर धातु पूछता तो एच जी यानी कि पारा को मार देते, लेकिन यहाँ पर क्या पूछ रहा है आपका, द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु को पूछ रहा है। तो हम लोग का ऑप्शन है ए, ऑप्शन ए में है पारा, ऑप्शन बी में है तांबा, ऑप्शन सी में है ब्रोमीन, ऑप्शन डी में है नाइट्रोजन। तो कौन अधातु द्रव अवस्था में पाया जाता है बच्चों आपका, तो ब्रोमीन। तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, क्योंकि ब्रोमीन एक ऐसा अधातु है जो किस अवस्था में पाई जाती है बच्चों आपका, जो आपका द्रव अवस्था में पाई जाती है, ठीक है। क्वेश्चन था आपका बच्चों 2022 का एगो और कि निम्न निम्नांकित में कौन सी अधातु विद्युत का सुचालक होता है। फिर दोबारा क्वेश्चन पूछा गया, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, एक बार दोबारा, एक बार क्वेश्चन ये 2016 में भी पूछा गया था, तो 2022 में भी रिपीट कर दिया कि कौन जो है अधातु है लेकिन विद्युत का सुचालक होता है। तो कौन हो जाएगा वो आपका बच्चों, आपका ग्रेफाइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, कौन हो जाएगा आपका ग्रेफाइट आंसर, इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आसानी से मार देंगे बच्चों। क्वेश्चन आपका था एक 2019 में, 2019 का बोर्ड परीक्षा में आपका क्वेश्चन था 2019 यानी 2019 में क्वेश्चन था बच्चों, निम्नलिखित में कौन अधातु है? कार्बन, कैल्स, कार्बन, उसके बाद था आपका सोडियम, उसके बाद था एल्यूमिनियम, उसके बाद था कैल्शियम। इन चारों में से कौन जो है आपका अधातु है? तो कौन होगा बच्चों, यहाँ पर आसानी से मार देंगे। हम लोग जानते हैं सोडियम एक धातु है, एल्यूमिनियम धातु है, कैल्शियम धातु है, तो ये जो कार्बन है ये आपका अधातु होता है, ठीक है। कार्बन क्या होता है? अधातु होता है, जो आपका ठोस अवस्था में पाया जाता है। किस अवस्था में पाया जाता है बच्चों? ठोस अवस्था में पाया जाता है, ठीक है। अगला एक क्वेश्चन था बच्चों 2017 में पूछा गया था, 2017 में पूछा गया था कि धातुओं की प्रकृति कैसी होती है। धातुओं की जो है प्रकृति जो है किस प्रकार की होती है? विद्युत धनात्मक, विद्युत ऋणात्मक, दोनों या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो क्या हो जाता है बच्चों धातुओं में, क्योंकि धातु जो है अपना इलेक्ट्रॉन को क्या कर देता है, दूसरे को दे देता है, इसलिए दूसरे को देगा तो धनायन आता है, इसलिए ये कहता है कैसा होता है, विद्युत धनायन होता है। कैसा होता है बच्चों? विद्युत धनायन। तो आप आसानी से मार देंगे, धातुओं में कौन सा गुण पाया जाता है? विद्युत धनात्मकता का गुण पाया जाता है। धातुओं में विद्युत धनात्मकता का गुण पाया जाता है। आई थिंक ये सारी चीज़ आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं रही होगी आप लोगों को। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।